हाई डीरी स्टुएंट कैसे आप सभी को स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल टेलग्रा सिंग 10 प्लेस टॉलमें देखो बेटा ये दूसरी वीडियो है साथ दसम्लब चार की खक्षा बाराय का आप जानते हो क्या चल लेया ठीक है ना आज आएंगे सवालों पर भूत अच्छी सवाल चल भाँं देखो विटर क्या करें ने हम्मारी है साइन की परवाल का अएए तो बुणा पहले जो में बुढ़ा खोलते हैंगे ठीक है डिक वांडम ऐसे आइसे एक्स स्क्वाररा माइननस दो एक्स और एक्स स्क्वार और ग्लस के 2 बस होल्य स्क्वार मनलो पना लो यह यह क्या होगे ऊप सबस्रौन किस मुध्टा आ जाएगा बिटा यहां 2AB का पर 3X है और 2X है आप भाग दोगे इस से यह कैंसल तो 3 बटे 2 का वर्ग जोड़ लो और 3 बटे 2 का वर्ग घटा लो 1 अपॉन यहां DX अंडरूड ऐसे ही बिटा यहां पर लिखेंगे X स्कॉार पिलस के 3 बटे 2 का वर्ग जोड़ लो और माइनस के 3X और माइनस के 3 बटे 2 का वर्ग घटा लो और पिलस के 2S है ठीक है खेर देख तो बुटा यहां क्या करेंगे अब हम क्या यहां होल स्कॉार बन चुका है DX अंडरूड ऐसे ही यहां पर क्या इतने की जगह क्या लिखा गई X माइनस के 3 बटे 2 इसका होल स्कॉार और माइनस यह कितने हो गए 9 बटे कितना हो गए 4 ठीक पिलस के 2 यहां इन गिंतियों को जोड़ ओगे तो उस कंदीशन में क्या हो जागा समाकलन अंडरूड यहां क् गाला बटा 10 माइनस के 3 बटे 2 इसका होल स्कॉार और क्या हो जागा बटा यहक करको जोंगे और यहां हो जागा 8 आठ यहां हो गया, नो, नो में से आठ गया, तो माइनस के एक बटे चार आ गया, और डी एस आ गया, ठीक, दोनों पदों का होल स्क्वार, बेदा लो, समाकलन वन अपॉन अंडरूड, क्या लिखाँगे, एक्स माइनस के तीन बटे, दो इसका होल स्क्वार, और माइनस एक बटे, दो इसका होल स्क्वार, ठीक है, इसको टी मानोगे, तो यह डी टी डारेक्ट कर दो, कौन सा रूप बना, समाकलन बना पॉन, अंडरूड एक्स स्क्वार माइनस का एस्क्वार, बराबर हम जानते, क्या होता, लॉग एक्स, प्लस, अंडरूड जितना है, उतना, एक्स स्कॉार माइनस का एस्कॉर, प्लस केसी, यान कि कुल मेलाई के इसका क्या हो जागा, इसका हो जागा, लॉग, यहां पहर, इतना ही, एक्स माइनस 3 बटे, दो, और प्लस जितना, उतना जितना का मतलब है X माइनस के 3 वटे 2 इसका all square माइनस 1 वटे 2 इसका all square पिलस के सी और करेंगे लोग ऐसे ही बिटाए यहाँ X माइनस 3 वटे 2 पिलस अंडरोड में वो ही बनता है जो सवाल होता है सवाल क्या था यही वाला ठीक है ना आरही बाद तुमाई समय में सही परवार वाले सवाल है देखते हैं बिटा आगए सवाल नमबर कौन सा सोलमा सवाल सवाल देखिए हाँ कुछ सवाल से मैं इसलिए छोड़ देखिए जो है वो आप प्राइब करके देखो कोई देखत नहीं है ना हो कमन टो एकस में इदर देखेंगे अब इसका देख रहा है बिटा इसका डिफरेंचिल बताना कितना है अरे इसका एकस स्क्वार का 2 एकस हो जाएगा यहनकी 4 एकस और इसका बन तो पूरे का डिफरेंचिल यह न रखा तो तो फिर सवाल किसका रहा अरे अंडरोट T का बन गया प्रती स्थापन का सवाल है ये तो बिल्कुल सिंपल सवाल है क्या 4X पिलस के 1 और अपॉन अंडरोट कितना 2X स्क्वार पिलस के X माइनस के 3DX इसको T माल लो बेटा देखो उसका डिफरेंचिल उपन ना रखा है हाँ 2X स्क्वार पिलस के X माइनस के 3 बरावट किया माल लिए मैंने ठी अब देखो करो बेटा अब लो क्या करोगे इसका डिफरेंचिल करो डिफरेंचिल वेद रेस्पेट 2X और क्या लिखोगे बोड साइडू देखो क्या अरे 2S गी D अपन डिएक्स किसका X स्क्वार का D अबर डिएक्स किसका बेटा X का माइनस D ओबर डिएक्स किसका 3 का D ओबर डिएक्स किसका बेटा 3 का यह होगै 2X 2 दूनी 4X पिलस इसका होगै when तब 1, माइनस इसका हो गया सून, dt अपॉन dx हो गया, कुल मिला एक है 4x पिलस के 1, और ये इसका dx हो गया, और बराबर क्या हो गया dt, सही, देखना सवाल तब क्या बना, अरे तो फिर तो बिलकुल सरल सवाल हो गया, बन अपॉन अंडरोड टी, और क्या बना ये, dt, इसको उपर ले जाओ बिटा, टी की पावर माइनस के हाफ, और dt, ये कंडिशन क्या हो जाएगी, टी की पावर माइनस हाफ, पिलस का बन, अपॉन माइनस हाफ, पिलस का बन, और पिलस का क्या हो जाएगा, सी, बिटा, एक मैं सе आदर बाशी कि पावर अधी और यहां भी आधावचा फिलस का सी नीसे बाली भेंदों पलड जाएघी टू ऐसा ही इसको लिख सकते हूं अन्रू टी और फिलस का सी तू ऐसे ही बीटा टी की जगह मान रख दो, टी की जगह क्या, अरे टू एक्स स्वार, पिलस के एक्स और माइनस के कितना तीन, और पिलस के सी, और यह क्या गया आँज़ ऐसे समझो, यहाँ का सवाल ना था यह, सही है ना क्योंकि यहाँ तो सब परवार वाले सवाल है ये तो प्रतीस थापन का सवाल देती है किसका दिया आए वेटा ये प्रतीस थापन का सवाल देखते हैं वेटा अच्छा सवाल रखा हुआ है कौन सा सवाल है सत्रमा उधर देख रहे हैं सवाल आप अच्छा सवाल है बास्तम में जी सत्रमा जो है कैसे सवाल ह देखो क्या सवाल है बेटा एक्स पिलस के दो और अपॉन अन्डरूल एक्स स्क्वार माइनस के बन और दी है बेटा ये दो सवाल है क्योंकि ये अकेला मिल गए तो तो सूत्र है हमारा तो ये इसके बटे में ये इसके बटे में दो सवाल है एक्स है सही अपॉन अन्डरूड एक्स स्क्वार माइनस के बन और दी एक्स और पिलस के टू है सही समाकलन और क्या अंडरोड एकस स्क्वार माइनस के बन और टी है इसका तो हमें अभी पता है अब देखो बेटाई इसका डिफरेंचल यह रखा तो यह तो पिरती स्थापन का होगे ना क्या होगे पिरती स्थापन का यहां मान दो माना x square minus के 1 बराबर d डिफरेंचल लिखोगे डिफरेंचल with respect to x बोथ साइड क्या लिखोगे d upon dx x square का माना दी over dx 1 का d over dx किसका होगे टी का, इसका होगे भीटाइ, 2X, minus इसका होगे सुन, DT अपॉन DX, यह भीटाइ, 2X, DX बरावर DT, हम पर कितना है, हम पर यह है, X, DX बरावर DT अपॉन तो, तब उस कंडिशन में सवाल क्या बना, समाक नद, यह तो DT अपॉन दो होगे, और यह रह गया, 1 upon under root t into dt upon 2 और पिलस वह समाकलन उसका हम डारेक बता था हम चाहाते तो जब ही करते थे 1 कर टी तो इसको आप देखो बेटा कैसे करेंगे अब इसको उपर लिया इसको आगर रख ले बता एक बते दो समाकलन t की पावर माइनस के हाफ और dt मेंट हैं उपर लाओं गए माइनस के हाफ रह और पिलस की कितना हो गया 2 समाकलन वन अपॉनट एक स्कॉऑार माइनस का इसकॉणण औो dx करोगे पड़ा एक कुथर एक बटे दो ऐसा ही ती की पावर माइनस हाफ पिलस का 1 और माइनस हाफ पिलस का 1 अरे क्यों अरे एक्स की पावर एन का समाकलन क्या होता है गटा क्या होता है एक्स की पावर एन प्लस का वन अपॉन एन प्लस का वन प्लस ही उस आधार पर कर रहे हैं न तो उस आधार पर ही होगा प्लस के टू यह सीधे लोक का है साइन के परवार का एक्स प्लस जितना होतन X square minus 1 square और plus के का गर्दूश C यह देखो बिटाई यहाँ आदा बचा है यहाँ भी आदा आदा से आदा कैंसल पावर बची अंडरोड T और plus के 2 log और क्या X plus के अंडरोड X square minus के 1 और plus के C यहाँ T का क्या रख दो मान T कितनी थी बिटाई कितनी मानी हमने हाँ X square minus के 1 और plus के 2 log और X plus के अंडरोड X square minus के 1 और यही क्या आदा आदा अच्छा सवाल था यह बिटा सत्त्रमा वाल कौन सा सत्त्रमा दोरे सवाल नहीं है हाँ ऐसे ही सवाल आ जाते है जो परवार का भी हो और सेंपल भी हो देखा बटा कौन सा सवाल अगला बढ़िये सवाल देखा हूँ तुम फिर से लुको बीस में सवाल बटा अच्छा सवाल है समाकलन एक्स प्लस के टू और अपॉन अंडरोड कितना चार एक्स माइनस के एक्स स्वाल और डी एक्स ठीक है ये कौन से सवाल है ये डवल डवल वाले सवाल है कौन से सवाल है जिने दोरे सवाल बोलते हैं कैसे एक तो हमें पता है नीचे होल स्कॉार बनाना पड़ेगा और एक बान नीचे का ऊपर क्या होगा डिफ्रेंचिल होगा निश्यत बिलकुल सिंपल तरीके है हलां कि तरीका है इसका ना तो सीधे ऐसे ही कर दोगी सीधे इसको सिंपल भी करा जा सकता है कैसे करेंगे देखो बिटा यहां पहले बिटा इसके डिफ्रेंचिल कितना होता ही यह बताओ बिटा चार एक्स माइनस एक्स स्कॉार का जो डिफ्रेंचिल होगा वो हम देख रहे हैं दी ओवर डी एक्स चार एक्स माइनस एक्स स्कॉार का इसका होगे चार माइनस इसका होगे टू एक्स तो चार माइनस टू एक्स होना चाहिए ठीक है चार माइनस टू एक्स तो क्या करेंगे देखो अपनी तरफ से माइनस यहां लगा लो अंडरोड चार एक्स माइनस के x स्क्वार डी x अब देखो यहां माइनस के x और माइनस के 2 होगे और मुझे चाहिए क्या 2x तो 2 की गुड़ा 2 की भाग कर लो 2 की गुड़ा 2 की भाग माइनस यहां बेटा एक बटे 2 ऐसे लिख लो यहां माइनस के 2x और माइनस की क्या होगा जब 2 की करोगे तो यहां पर 4 होगा कितना होगा एक 4 क्योंकि 2 की गुड़ां 2 की भाग कर रहे हैं अंडरूट कितना होगा 4X माइनस के X कुल में लाएके मैंने बता है 4X माइनस के 2 माइनस के 1 बटे 2 ऐसे ही यहां DX ऐसे ही अंडरोड यहाँ 4X माइनस के एकसपार 4 अपनी तरफ से जोड़ो लो और 4 घटा लो और यह वाले 4 पहले ही लिखे हुए है कुल में लाए के माइनस एक बटे दो समाकलन अंडरोड एकस ऐसे ही अंडरोड कितना लिटा है अंडरोड जो है वो लिख लो अंडरोड कितना 4X माइनस का एकसपार और यह विटा यहाँ 4 माइनस के 2X और यहाँ क्यातना होग Carne 4-4 8 होगे अलग अलग कर लो एक बटे दो समाकलन और डियрьकस कितना होगे 4 माइनस के 2X और अपन अंडरोड 4X माइनस के एकसपार इसकी इससर करोगे तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा पिलस इसको ये काड़ देगा चार बार समाकलन बन अपन अंडरोड और कितना हो गया चार X माइनस के X स्कॉाइड और D X देखो बेटा हो सकता है ये तुमारी समझ में ना है देखो इसके दो तरीके हैं बैसे simple तरीका तो मैं अपने तरफ से बता रही है बेटा simple तरीका क्या है देख रहे हैं पहली बात तो हमें ये पता लग गया था कि ये sign के परवार का था लेकिन sign के परवार का मतलब है उपर कुछ ना होना चाहिए क्योंकि परवार जब ही बनाया जा सकता है जब उपर गिंती हो ठीक तो फिर क्या है फिर तो ये दो सवाल है एक बार इसका differential उपर होना चाहिए और एक बार simple होना चाहिए तो पहले मैंने इसका differential बना दिया देखो इसका differential का मतलब है सब को पता होगा बिटा 4X माइनस X सक्कार का differential आएगा 4 माइनस के 2X यनि कि उपर 4 माइनस के 2X होने चाहिए तो कोई बात ना गिंती तो हम जोर और गटा लेते है कुन में लाए कि हम पर माइनस के 2X होना चाहिए लेकिन हम पर तो X है बेटा क्या है X तो इसका मतलब माइनस लगाना है तो एक माइनस यहां लगा और एक अंदर ले जाओ तो माइनस आगया लेकिन अभी हमें चाहिए माइनस के 2X तो 2 की गुणा 2 की भाग 2 की भाग वाले यह रखे और गुणा वाले में अंदर भीत दी ठीक अब हम देख रहे हैं माइनस के 2X आगे इसके परोस में पिलस के 4 चाहिए थी चाहिए थी ना चाहिए तो हम नहीं क्या कर लिए 4 जोड लिए और 4 घटा लिए तो ये सवाल अलग और बो सवाल अलग बस ये T तो ये रखी इसकी DT और ये बनाओंगा मैं कौन सा होल स्कॉार क्या बनाओंगा बिटा उसके लिए होल स्कॉार बनाएंगे दो पन होगा ठीक है ना कुल में लाएक है ये पहला पत का तो समाकलन पता पढ़ गया तो कुल में लाएक है क्या लिखाँगे बिटा यहां माइनस एक बटे दो समाकलन चार माइनस के 2X अपॉन अंडरोड कितना चार X माइनस के X स्क्वार और DX ठीक और बहां क्या लिखूंगा पिलस के 4X ही बेटा यहां समाकलन बन अपॉन अंडरोड वही क्या करोगे DX इसको माइनस चिन कॉमन ले लो यहां से यह हो गया X स्क्वार और यह हो गया माइनस के 4X ठीक है चलो यह तो जब चाहेंगे तब कर लेंगे माइनस के 1 बटे 2 और यहां अगया 4 माइनस के 2X और अपॉन अंडरोड 4X माइनस के X स्क्वार और dx प्लस के 4 यहां whole square बनाओ बिटा अंदर क्या बनाओ whole square तो हमें पता है माइनस अंदर क्या है बिटा x square माइनस के 4x अब हमें पता है देखो x square यह a square यह 2ab का पद क्या आया 4x इसको 2x से बाग दोगे तो 2 चाहिए तो 2 का बर्ग जोड़ दो और 2 का बर्ग क्या कर दो घटा दो तो कुल में लाए के माइनस एक बटे दो ऐसे ही यहां 4 माइनस के 2x अपॉन अंदरोड 4x माइनस के x square dx फिलस के 4 ऐसे ही लगाओ और यहां क्या हो जाएगा यहां 1 अपॉन और dx यहां अंदरोड और माइनस के अंदर क्या हो गया x माइनस के 2 इसका और माइनस के कितना हो गया 4 और करेंगे माइनस के 1 बटे 2 समाकलन 4 माइनस के 2x और अपॉन कितना हो गया अंदरोड 4x माइनस के x square और dx और पिलस के 4 समाकलन जब इसको खोलोगे तो ये पिलस का और ये माइनस का तो अंडरोड कितना हो जाएगा चार पिलस का और एक्स माइनस तो इसका होल स्वार ठीक है ना सही है बिटा माइनस के एक बटे तो ऐसे समाकलन चार माइनस के टू एक्स और अपॉन अंडरोड चार एक्स माइनस के X square और DX और प्लस के 4 यह क्या है बन अपॉन अंदरूड इसको लिख सकते हैं दो का square माइनस के X माइनस 2 इसका whole square और DX जोनों पदें दो सवाल हैं बैटा यह टीम आना होगे तो डीटी हो जाएगा सही है ना चलो मैं इधर से साफ कर दें बैटा तो तब क्योंकर बढ़ाई हो गया सवाल है ना इधर देखो चलो और बताओंगा परिशान में इधर देखो मैंता कैसे करोगे यह मान लो यह तो मानना पड़ेगा क्या करेंगी माना चार एक्स माइनस के एक्स स्कार बराबर टी डिफरेंचल करोगे डिफरेंचल बिद रेस्पेक्ट टू एक्स क्या लिखाओगे बोट साइड क्या लिखाओगे चार डी ओबर डी एक्स किसका एक्स का माइनस डी ओबर डी एक्स किसका होगे एक्स स्कार का डी अपॉन डी एक्स किसका होगे टी का यह होगया बन तो चार माइनस यह होगया टू एक्स पूरे का d x और बराबर क्या जाएगा d t तो ये हम सवाल कहां पहुँचे तब हम पहुँचे बिटा सवाल पर माइनस एक बटे दो ये t तो ये हो गया d t समाकलन बन अपॉन अंडरोड d और इंटू d t और प्लेस के चार अरे उसको ऐसे कर दें बन अपॉन अंडरोड दो का स्कॉर माइनस के x माइनस के दो इसका होल स्कॉर और d x सही इसका क्या करोई माइनस एक बटे दो समाकलन टी की पावर माइनस के हाफ और d t और प्लेस के चार समाकलन अंडरोड कितना दो का स्कॉर माइनस के x माइनस 2 इसका 16 पार और dx ठीक देखो कैसे लिकाओँगे बेटा यह क्या करेंगे माइनस एक बटे दो ती की पावर माइनस आद़ी पिलस का बन अपाउन माइनस के आदी पिलस का बन और पिलस के चार यह किसका है अरे साइन इन्वर्स का है अशनी फार्वुला, इतना X माइनस के 2 अपाउन ये का मतलब 2 और person का C, ये एक बटे दो हो गए एक बटे दो से 2, और अभयल, पैंचन पावर हो गए आधी तो माइनस के अंडरोट T और पिलस के 4 साइन इंवर्स, X माइनस के दो अपॉन दो पिलस के सी टी की जगह मान रख दो अंडरोट टी की जगह कितना अब टी की जगह चार अब एक्स माइनस के एक्स स्कॉर्ड और पिलस के चार और साइन इंवर्स एक्स माइनस के दो अपॉन दो पिलस के सी और यही क्या गया answer, सही है, यह double double सवाल है, बिटा, कैसे हैं यह double, हलाकि कठे नहीं है, बिटा इस में क्या करना पड़ाएगा हमें हमें बनाना होता है क्या करना होता है, अब बनाने के यह दो तरीके हैं पर यह simple तरीका है एक बार नीचे का ऊपर differential बना लो और एक बार क्या बना लो फरवार बना लो एक याश सवाल और दिखाऊंगा मैं तुम्हें इसके करा के ताकि कि आप लोगों को दिक्कत ना परे, ठीक है देखते हैं इसे एक याश एक सवाल और कराऊंगा फिर दो को जैसे ये है सवाल कौन से सवाल है بیٹا तेई सवाल है बस यही सवाल करा हूँ समाकलन पांच एक्स पिलस के तीन और अपोन क्या है अंडरोड यहाifiers एक्स स्क्वार पिलस के चार एक्स पिलस के डस और क्या कलूंगा ठीक अब देखो बेटा जैसे ये सवाल देख रहा है सही है ना कुछ सवाल तो बिल्कुल सह रहा है ला कुछ ऐसे है देख रहा है इसका differential उपर बनाओ इसका differential यह क्या 2x प्लस के 4 है अरे x square प्लस के 4x प्लस के 3 का सुरी 10 का differential करोगी तो d over dx करोगे यहां पर तो इसका क्या हो जाएगा 2x प्लस के 4 तो 2x प्लस के 4 होने चाहिए और है कितनी 5x तो पिटे पहले 5 बाहर निकाल दो निकाल दो dx यहां कितना हो गया x प्लस के 3 बटे 5 हो गया और under root कितना हो गया x square प्लस के 4 है प्लस के 10 हमें कितना चाहिए 2x प्लस के 4 चाहिए 2 की गुणा 2 की भाग कर दो क्या कर दो 2 की गुणा दो 5 बटे 2 ऐसे ले जाओ यहाँ पर अपने तरफ से अंडरूट क्या करोगे x स्क्वार प्लस के 4x प्लस के 10 यहाँ क्या करेंगे 2x प्लस 2 तिया 6 बटे 5 ठीक और करेंगे बटा मुझे 2x प्लस के 4 चाहिए तो अपने तरफ से 4 जोड़ लो और 4 घटा लो तो अंडरूट क्या करोगे x स्क्वार प्लस के 4x प्लस के 10 यहाँ 2x प्लस के 4 और माइनस के 4 और प्लस 6 बटे 5 है ठीक कुल में लाएके 5 बटे 2 समाकलन ऐसे d over dx यहाँ अंडरूट एसी प्रकार x स्क्वार प्लस के 4x प्लस के 10 यहाँ बटा इतना सवाल अलग रखोगे 2x प्लस के 4 इनका कर लो 4 पंजे 20 20 में ऐसे 6 गई अरे घटा रहा हूँ 6 तो कितना बचा 20 में चेकर 14 तो यहाँ 14 बटे 5 बचा क्या बचा 14 बटे 5 अलग अलग सवाल करो बटा 5 बटे 2 समाकलन यहाँ लिख लो 2x प्लस के 4 और नीचे अंडरूड कितना है बटा एक्स स्क्वार प्लस के 4x प्लस के 10 और dx इसकी इससे गुणा करोगे माइनस के 5 बटे 2 और कितना बचा 14 बटे 5 समाकलन यहाँ लिख लो 2x प्लस के 10 और का करोगे डी एक्स बिटर क्या करेंगे अब ये टी तो ये तो डी टी सवाल बना दिया आपने यहनकि पांच बटे दो समागलन ये तो अब कभी भी कर दोगे अंडरोड कितना एक्स स्क्वार प्लस के चार एक्स और प्लस के दस और उपर है टू एक्स प्लस के चार ठीक यहां देखो पांच से पांच कैंसल दो सकते माइनस के साथ अब यहां फिर से होल स्क्वार बनाने का नियम लगा होल स्क्वार अब हमने तुम्हें बताया कि होल स्क्वार बनाऊंगा ना तो यहां X स्क्वार ऐसे ही, पिलस 4X, ये 2AV की जगह 4X है ना, इसको 2 से वाग दोगे तो 2 आएगा, यहनकी 2 का बर्ग जोड़ दो, और 2 का बर्ग घटा दो, और पिलस का क्या होगे, 10, कुल मेलाई के सवाल क्या बच्चा बेटा, सवाल यहां देखते है, हुआ क्या, कहां पोँच गए बेटा, यहां हम पोँचे हैं, कितना 5 बटे दो समाकलन, उपर कितना है बेटा, 2X पिलस के 4, नीचे वाले का डिफरेंचल रखाए, समाई लो, किसका यहां पे, X स्क्वार पिलस के 4X, और पिलस के 10, इसका डिफरेंचल माईनस के साथ, समाकलन, यहां के आया, DX, क्या बन गया अरे इतना होल स्क्वार ना बन गया, किसका समाकलन, X पिलस के 2, इसका होल स्क्वार, और यहां क्या होगी बटा, यहां 4 यह यह 6, 10 है तो प्लस के 6 बचा प्लस के 6 कुल में लाएके और करेंगे 5 बटे 2 समाकलन क्या आगया 2X प्लस के 4 और नीचे अंडरोड X स्कॉार प्लस के 4X प्लस के 10 और DX माइनस के 7 इसको दोनों पदों का होल स्कॉार बना लो तो अंडरोड इसका स्कॉार क्या हो जागा अंडरोड 6 इसका स्कॉार और प्लस इसका लिख सकते हो X प्लस 2 इसका होल स्कॉार ठीक अब देखो बेटे इसको क्या करेंगे इसको मान लो यह T तो यह क्या है DT अरे माना क्या X स्कॉार प्लस के 4X प्लस के 10 बरावर T differential कर दो D over DX किसका X square का plus 4 D over DX किसका X का D over DX किसका 10 का D over DX किसका विटा T का ये कितना होगे है 2X ये कितना होगे है 4 ये होगे है 1 ही होगे है सुन बरावर क्या आगे है DT upon DX इधर को लियाओ 2X प्लस के 4 और यहाँ पर DX बरावर क्या आगे है DT तब सवाल क्या बना अरे सवाल बना बिटा क्या यहाँ 5 बटे 2 समाकलन बन अपॉन अंडरूट T और DT बहुत टाइम से कर रहे हैं इसको ठीक है क्या करेंगे माइनस के 7 और समाकलन बन अपॉन अंडरूट अंडरूट 6 का स्क्वार पिलस के X पिलस दो इसका होल स्क्वार यह किसका है साइन का है 5 बटे 2 इसका करणते जले आ रहे हैं T की पावर आदी बसती है और यहाँ भी T की पावर आदी और माइनस के 7 और यह लोग और T का मतलब है X पिलस के 2 और पिलस जतना है सवाल होता न अंडरूट 6 का स्क्वार पिलस के X पिलस 2 इसका होल स्क्वार और पिलस के क्या करदोगे C आदे से आदा यह कैंसल 5 और यह अंडरूट T अंडरूट T का मतलब है T का मतलब हो गई तो X स्क्वार पिलस के 4X पिलस के 10 माइनस के 7 लोग ऐसे ही बिटा यहाँ पर क्या आजागा X पिलस के 2 और पिलस यह सवाल बनता है कौन से सवाल वही सवाल है कौन सा X स्क्वार पिलस के 4X और पिलस के 10 और पिलस के क्या है आर इवा सवने एक वाद धिहां लखना इसका एक सवाल आ जाता है ठीक है चालो बिटा फिर मिलते हैं एक बार बाद में मिलेंगे इनकी अच्छे अच्छे सवालों को लेकर है ना फिलाल इसको आपने बिटाइए ठीक है धर्नवाद फिर मिलते हैं